आज हम आपको बताएंगे डिजाइनर कुर्ती कैसे बनाते हैं। ये 1 मीटर कपड़ा है। अभी इसको ऐसे फोल्ड करेंगे, ये डबल फोल्ड हो गया। अब इसको फिर से फोल्ड करेंगे, ये 4 फोल्ड हो गया। अभी 9.5 इंच हमने ये दूसरा कपड़ा रखा है। अब इस कपड़े को इस तरह से रखेंगे इसके ऊपर। अभी शोल्डर टू डाउन तक हाइट मापेंगे। हाइट है ये 43 इंच, हमको चाहिए 41 इंच। ये 2 इंच एक्स्ट्रा है स्टिचिंग के लिए। अभी शोल्डर साइज है 12 इंच, हम रखेंगे डबल में 6 इंच। मुड्डे हाइट है 5.5 इंच। चेस्ट साइज है 34 इंच, हम रखेंगे 10.5 इंच। 1.5 इंच की हम मुड्डे की गुलाई रखेंगे। शोल्डर से 10.5 इंच पे एक मार्क देंगे। अब इसको ऐसे लाइन खींचेंगे। शोल्डर टू 13.5 इंच ये कमर का मार्क देंगे। कमर साइज है 15 इंच, सिंगल में करेंगे तो 30 आएगा, हम डबल में कर रहे हैं तो 15 आएगा। हम इसको रख रहे हैं 9.5 इंच। मुड्डे की लंबाई, मुड्डे की ओर से लेके 12.5 इंच तक ये सीट का मार्क देंगे। सीट है 36 इंच, हम रख रहे हैं 40 इंच। अभी जो पॉइंट दिया है यहाँ पे, अब यहाँ से हम ऐसे लाइन खींचेंगे इसको क्रॉस में। ये कमर का है, यहाँ तक जॉइंट करेंगे, फिर यहाँ से सीट का मार्क करेंगे। अब इसकी गुलाई करेंगे। ये स्ट्रेट कट है, इसीलिए इसमें कोई एक्स्ट्रा कपड़ा नहीं है, करेक्ट कपड़ा है। अब इसको हम कटिंग करेंगे। अब ये डबल पीस है, इसको हम कट करेंगे।
अभी हमने ये लाइन खींची थी, ये सीट की लाइन है। अब यहाँ पे हम कट देंगे। ये सीट का कट है। अभी यहाँ पे कमर का कट देंगे। अभी हम ये मुड्डे की कटिंग करेंगे। ये बैक साइड की कटिंग है। अभी हम फ्रंट में हाफ इंच एक्स्ट्रा मार्क करेंगे कटिंग के लिए। जो ये मार्क है ये फ्रंट का है और जो ये कट किया है ये बैक का है। बैक का कंप्लीट हो गया। अभी फ्रंट का हमने ऑलरेडी कट कर लिया है। ये डिजाइनर पीस है, ये कुछ इस तरह दिखेगा। अभी ये क्लॉथ है, अभी हम इसमें से हैंड्स कट करेंगे, इस तरह फोल्ड करेंगे। हमको हाइट चाहिए 4 इंच, हमने रखी है 5 इंच। इसकी गुलाई है 6.5 इंच, हम रखेंगे 8.5 इंच। अभी हमने 8.5 इंच रखा है। यहाँ से 1 इंच का ऐसा क्रॉस में निशान लगाएंगे। यहाँ से हमने 9 इंच रखा है। 9 इंच से इस तरह इसकी गुलाई देंगे। हम बैक साइड नेक कट करेंगे। नेक हाइट है 7 इंच, हम रखेंगे 7.5 इंच। डाउन में से 2.5 इंच रखेंगे। हमको ब्रॉड नहीं चाहिए, हम 2 इंच रखेंगे शोल्डर से। ये 2 इंच का मार्क है, ये 2.5 इंच पे रखा है हमने। अब इसको इस तरह से लाइन खींचेंगे। अब इसमें हाफ इंच की गुलाई देंगे। ये हो गया बैक साइड पीस के लिए। अभी हम फ्रंट नेक कट करेंगे। नेक हाइट है 6 इंच, हम रखेंगे 6.5 इंच। यहाँ से 2.5 इंच रखेंगे डाउन में से, शोल्डर से 2। अभी ऐसे लाइन खींचेंगे।
हमको 3 पॉइंट वाला नेक चाहिए स्वीट हार्ट शेप में, तो यहाँ से हम 1.5 इंच पे एक पॉइंट देंगे और जो हमने यहाँ 6.5 इंच पे पॉइंट दिया है यहाँ से ऐसे क्रॉस में एक मार्क करेंगे इस तरह से। अभी करेंगे कटिंग। ये हो गया फ्रंट नेक कट। ये क्लॉथ है एक्स्ट्रा। अब इसको हम जो नेक कट किया है इस तरह से रखेंगे और इसी के शेप में कट कर देंगे। और ये जो नेक पट्टी है इसको 1.5 इंच की रखेंगे चौड़ाई। ये पट्टी इस तरह से आएगी। ये हो गई फ्रंट नेक पट्टी कटिंग। जैसे कि अभी ये क्लॉथ बचा है, अभी हम इसमें बैक पट्टी कटिंग करेंगे। इस तरह से रखेंगे। अब ये ओपन हिस्सा है तो इसको हम स्टिचिंग डालेंगे, तो इसलिए ये स्टिचिंग करेक्ट साइज है। अब यहाँ पे हम एक्स्ट्रा कट करेंगे यहाँ पे स्टिचिंग के लिए। अब इसको साइड में रख देंगे। इसको भी हम 1.5 इंच की पट्टी रखेंगे चौड़ाई में। ये राउंड में भी 1.5 आना चाहिए। अब इस तरह से लाइन खींच लेंगे। अब इधर हमने जो मार्क किया है 1.5 इंच का, ऐसे राउंड में ले लेंगे इसको। नेक पट्टी कैनवास पीस है। अभी जब हमने नेक की पट्टी काटी है इसके ऊपर इस तरह से रखेंगे। ये बैक साइड पट्टी है। अभी इसको इस तरह से रख के इसकी भी सेम कटिंग करेंगे। ये बैक साइड पट्टी है। अभी इसको हाफ इंच ऐसे फोल्ड करेंगे।
ये बैक साइड की नेक पट्टी तैयार हो गई। ये फ्रंट की नेक पट्टी है। अब इसको भी इस तरह से जैसे हमने ये फ्रंट रेडी हो गई है। अब इसमें ये पट्टी जॉइंट करेंगे इस तरह से। ये नेक पट्टी तैयार हो गई। जैसे कि ये पॉइंट नेक है, अब इसको हम तो थोड़ा सा कट मारेंगे जिससे कि फोल्डिंग में इजी रहेगा। अब इसको हम फोल्ड करेंगे इस तरह से। अब हमने यहाँ पे पॉइंट कट कर लिया तो करेक्ट आ रहा है। अब ये नेक रेडी हो गया। जैसे कि अभी फ्रंट का हमने कंप्लीट कर लिया, वैसे ही अभी बैक साइड का कंप्लीट करेंगे इस तरह से। अब ये बैक कंप्लीट हो गया। जैसे कि ये थोड़ा एक्स्ट्रा क्लॉथ है इसलिए हम इसमें ऐसे कट मारेंगे जिससे कि वो करेक्ट आएगा जब फोल्ड करेंगे तो। बैक में ये लेस लगानी है तो ये सबसे पहले ये हाफ प्रेशर फुटर है, इसको चेंज करेंगे। ये हाफ प्रेशर फुटर है, इस तरह से इसको चेंज करेंगे। ये बॉर्डर है, अब इसको इस तरह से रखेंगे। सेंटर है, अब इस सेंटर से यहाँ तक हम एक मार्क खींचेंगे इस तरह से। जो हमने ये ड्रेस कट किया था यहाँ पे भी सेंटर में पॉइंट दे देंगे जिससे कि वो करेक्ट आएगा इस तरह से। ये ड्रेस का टॉप का पॉइंट है, अब इस पॉइंट को ऐसे इस तरह से आना चाहिए। अब ये हाफ फुटर हमने निकाल दिया है, अब ये फुल फुटर डालेंगे। अब ये पॉइंट और ये टॉप का पॉइंट इस तरह से रखेंगे।
जैसे कि अभी फ्रंट का किया था, सेम बैक साइड का जॉइंट करेंगे। तो ये बैक पीस है और ये फ्रंट पीस है। बैक पीस को फ्रंट पीस के ऊपर ऐसे रखेंगे इस तरीके से, ऐसे फोल्ड करके अभी स्टिचिंग डालेंगे। ये बैक साइड शोल्डर है, ये फ्रंट साइड है। अब इसको इस तरह से फिर जॉइंट करेंगे। यहाँ पर हम इसको थोड़ा धीरे धीरे करेंगे, नहीं तो निडल टूट जाएगी। ये का स्लीव है। अब ये स्लीव का सेंटर है, सेंटर पर हमने मार्क किया है इस तरह से। ये शोल्डर का सेंटर है। अब ये सेंटर को इस तरीके से रख के स्टिचिंग डालेंगे। ये राइट साइड का हैंड है, इसको भी सेंटर में पॉइंट लेंगे इस तरह से। और ये शोल्डर का पॉइंट है, जैसे हमने लेफ्ट साइड डाला है इस तरह डाला है। ये 20 है, अब हमको चाहिए 17 इंच, तो 1.5 इंच इधर से कम करेंगे, 1.5 इधर से कम करेंगे।
पाव इंच का बॉर्डर ऐड करेंगे अंदर की साइड से, इस तरह से। हमने अभी साइड बॉर्डर लगाया, अभी ये डाउन में बॉर्डर लगाएंगे। का एंड है तो इस तरह से इसको फोल्ड करेंगे इस तरीके से।